दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point subscriber के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डर मुझे भी लगा फासला देखकर, पर मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर। खुद ब खुद मेरे नज़दीक आती गई मेरी मंजिल मेरा हौसला देखकर। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 20 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलता रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें हौसला जरूर बढ़ाएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी दोस्तों के साथ, जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी करें, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और दोस्तों वीडियो को आखिरी तक जरूर देखा करें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं प्रत्येक एग्जाम के लिए, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें, हमारे साथ बने रहें। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों, आसियान और भारत के पर्यटन मंत्रियों की सातवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो दोस्तों आसियान और भारत के पर्यटन मंत्रियों के सातवीं बैठक आयोजित की गई है वियतनाम में। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आसियान और भारत के मंत्रियों की सातवीं बैठक 18 जनवरी को हाई लॉन्ग सिटी वियतनाम में आयोजित की गई है। ठीक है, की गई थी ये। और जो अपने केंद्रीय पर्यटन मंत्री दोस्तों के जे अल्फोंस ने वियतनाम के संस्कृत खेल और पर्यटन मंत्री श्री गुएन के साथ बैठक की सह अध्यक्षता की है। ठीक है, तो आप याद रखिएगा, मंत्रियों ने आसियान भारत पर्यटन सहयोग वर्ष 2019 भी शुरू किया है। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है आसियान की, तो आसियान के बारे में आपको सारे क्वेश्चन पता होना चाहिए, आगे आप एग्जाम से पूछा सकते हैं। आसियान का फुल फॉर्म क्या होता है? Association of South East Asian Nations. क्या होता है? Association of South East Asian Nations. ठीक है, तो इस ये आप याद रखिएगा। साथ ही साथ आपको बता दें कि आसियान की स्थापना कब हुई थी? स्थापना हुई थी दोस्तों आठ अगस्त, आठ अगस्त 1967 में। कब हुई थी? 8 अगस्त 1967 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके सदस्य देशों की संख्या की बात की जाए तो टोटल 10 हैं। ठीक है, 10 है। और दोस्तों आपको बता दें कि आसियान का जो 33वां सम्मेलन है वो हुआ था सिंगापुर में। ठीक है, नवंबर में होता 2018 में सिंगापुर में। 34वां जो सम्मेलन दोस्तों समिट होगा वो थाईलैंड में होगा। तो आप सम्मेलन जरूर याद रखिएगा, साथ ही साथ लास्ट का और आगामी, ठीक है, आने वाला। तो ये 34वां होगा थाईलैंड में, इससे पहले सिंगापुर में हुआ था। ठीक है, तो आप सारे याद रखिएगा। आसियान का जो दोस्तों केंद्रीय सचिवालय है वो कहाँ पे है? जकार्ता, इंडोनेशिया में। ठीक है, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है। तो ये आप फैक्ट याद रखिएगा। इसके अलावा 24 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को भारत आसियान का पूर्ण जो है संवाद सहभागी बना लिया गया था। ठीक है, तो इतने फैक्ट आप आसियान से रिलेटेड याद रखेंगे। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका full form Association of South East Asian Nations, और इसका हेडक्वार्टर है जकार्ता, इंडोनेशिया में। स्थापना हुई थी आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए, तो आसियान के भारत के पर्यटन मंत्रियों की सातवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो की गई है दोस्तों वियतनाम में, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ फटाफट बढ़ते दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन भारत के पहले one G W lithium ion battery plant का निर्माण करेगा? तो ये करेगा भेल और लिपकॉइन, ठीक है, लिपकॉइन, यानी कि इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन एक और दो। देखिए दोस्तों, भेल यानी कि भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, भेल और लिपकॉइन भारत के पहले one G W lithium ion battery संयंत्र का निर्माण करेगा, ठीक है, तो आप याद रखेंगे। इसके अलावा दोस्तों यह परियोजना प्रचुर मात्रा में नवीकरणीय ऊर्जा के साथ तेल आयात की जगह ऊर्जा स्वतंत्रता लाएगी, ठीक है, और यह एकीकृत विनिर्माण पारिस्थितिकी तंत्र को भी बनाएगा, जिसके परिणामस्वरूप आत्मनिर्भरता और कम लागत भी निर्माण होगा, ठीक है। तो बात करें यहाँ पे दोस्तों भेल की, तो भेल की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों भेल की स्थापना हुई थी 1964 में। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, और मैंने इसका फुल फॉर्म आपको बताया भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। ये आप फैक्ट याद रखेंगे भेल से रिलेटेड। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, निर्मला सीतारमन ने डिफो नदी पर डिफो ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया है? तो ये किया दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों 18 जनवरी को रक्षा मंत्री जो है निर्मला सीतारमन ने अरुणाचल प्रदेश में दिबांग घाटी जिले में डिफो नदी पर डिफो पुल का उद्घाटन किया है। इस पुल की लंबाई है 426 मीटर, ठीक है, और इसका लागत 2011 में इसका काम जो है 2011 में शुरू हुआ था, ठीक है। और यह पुल जो है दोस्तों पूर्वी अरुणाचल प्रदेश के दिबांग घाटी और लोहित घाटी क्षेत्र को जोड़ता है। इस पुल का निर्माण बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन के प्रोजेक्ट उद्योग द्वारा किया गया था, ठीक है। तो निर्मला सीतारमन ने डिफो नदी पर डिफो ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया है? अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। फिर हमारा दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, किसने 18 जनवरी को युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम शुरू किया है? तो क्या दोस्तों इसरो ने। किसने? इसरो ने, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, I S R O, Indian space research organisation ने दोस्तों, यानी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने 18 जनवरी को युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम लॉन्च किया है। और यह कार्यक्रम उन स्कूली छात्रों के लिए है जो अंतरिक्ष अनुसंधान में ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं। और दोस्तों इस कार्यक्रम के तहत प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के तीन छात्रों का चयन किया जाएगा। दोस्तों उन्हें आर एन डी प्रयोगशालाओं तक पहुंच प्रदान की जाएगी और एक छोटे उपग्रह के निर्माण का व्यवहारिक अनुभव भी दिया जाएगा। दोस्तों इसरो की बात करें तो वर्तमान में इसरो के चेयरमैन कौन है? तो इसरो के चेयरमैन है डॉक्टर के सिवन, जरूर याद रखिएगा। साथ ही साथ इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? बेंगलुरु, कर्नाटक में, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी इसरो की? स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 में, ठीक है। तो इतने फैक्ट आप इसरो से रिलेटेड याद रखिएगा, ठीक है। तो युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम किसने शुरू किया? इसरो ने। बात करेंगे नीति आयोग की। नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होता है? N I T I, national institution for transforming India. इसकी स्थापना हुई थी 2015 में। इसका जो पदेन अध्यक्ष होता है भारत का प्रधानमंत्री।
इसके जो वाइस चेयरमैन है वर्तमान में डॉक्टर राजीव कुमार है। पहले इसके उपाध्यक्ष कौन थे नीति आयोग के? वो हैं, वो थे अरविंद पनगड़िया। सीईओ कौन है? अमिताभ कांत है। तो इतने आप फैक्ट याद रखिएगा, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तीन साल की अवधि के लिए आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों किसको? वी वैद्यनाथन को, ठीक है, ऑप्शन बी, बी वैद्यनाथन को। ठीक है दोस्तों, रिजर्व बैंक ने तीन साल की अवधि के लिए आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में वी वैद्यनाथन की नियुक्ति को मंजूरी दी है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के बारे में तो इसकी स्थापना हुई थी 2015 में, ठीक है, अक्टूबर 2015 में स्थापना हुई थी। और दोस्तों इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। और दोस्तों आपको बता दें कि इससे पहले वैद्यनाथन कैपिटल फर्स्ट के संस्थापक और अध्यक्ष थे। दोस्तों दिसंबर 2018 में आईडीएफसी बैंक और गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी कैपिटल फर्स्ट ने अपना विलय पूरा किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, काउंसिल फॉर लेदर एक्सपोर्ट्स के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किया गया पी आर अकील अहमद को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों पी आर अकील अहमद को अठारह जनवरी को 2019 को काउंसिल फॉर लेदर एक्सपोर्ट्स के अध्यक्ष रूप में नियुक्त किया गया था। और संजय लीखा को इसमें जो है काउंसिल फॉर लेदर एक्सपोर्ट्स के उपाध्यक्ष रूप में नियुक्त किया गया, ठीक है, संजय लीखा को। और यह परिषद चमड़ा और चमड़ा उत्पाद उद्योग का एक व्यापार समर्थन संगठन है और यह वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तत्वावधान में काम करता है, ठीक है। तो काउंसिल फॉर लेदर एक्सपोर्ट्स के अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पी आर अकील अहमद को, जबकि संजय लीखा को काउंसिल फॉर लेदर एक्सपर्ट्स के उपाध्यक्ष रूप में नियुक्त किया गया, ठीक है, अध्यक्ष पी आर अकील अहमद। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत सरकार ने गुजरात और तमिलनाडु में कितने नए नौसेना एयर स्क्वाड्रन स्थापना को मंजूरी दी है? तो ये दी है तीन, ठीक है। भारत सरकार ने तो गुजरात और तमिलनाडु में तीन नए नौसेना एयर स्क्वाड्रन स्थापित करने को मंजूरी दी है और तीन नए एयर स्क्वाड्रन भारतीय नौसेना की समग्र शक्ति में वृद्धि करेंगे। सरकार ने दोस्तों केरल और अंडमान द्वीप समूह में मौजूदा डोर्नियर सर्विलांस स्क्वाड्रन में अतिरिक्त विमानों के संचालन के लिए मानव शक्ति की भर्ती को भी मंजूरी दी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। निम्नलिखित में से किसे प्रतिष्ठित रोजा पार्क्स ट्रेल ब्लेजर पुरस्कार प्रदान किया गया? तो किया गया है गुरिंदर सिंह खालसा को, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों भारतीय अमेरिकी परोपकारी हैं और उद्यमी गुरिंदर सिंह खालसा को 18 जनवरी को प्रतिष्ठित रोजा पार्क्स ट्रेल ब्लेजर पुरस्कार प्रदान किया गया है। उन्हें साहस और करुणा के लिए अपने निरंतर प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया गया। उन्होंने दोस्तों एक अभियान शुरू किया जिसने अमेरिकी अधिकारियों को सिख समुदाय की पगड़ी के प्रति अपनी नीति को बदलने के लिए मजबूर किया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। किस देश में 18 जनवरी दो हज़ार उन्नीस को एक उपग्रह लॉन्च किया जिसका उद्देश्य क्या है? दुनिया का पहला कृत्रिम उल्कापात करना।
तो ये किया दोस्तों जापान ने, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, जापान ने एक उपग्रह लॉन्च किया जिसका उद्देश्य दुनिया का पहला कृत्रिम उल्कापात करना। इस उपग्रह को दोस्तों एप्सिलॉन फोर रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया था और टोक्यो में स्थित एक स्टार्टअप ने हिरोशिमा के ऊपर उल्कापात परीक्षण के लिए उपग्रह विकसित किया था, ठीक है। जापान कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान के पीएम है शिंजो आबे, ठीक है। चल अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस देश की संसद ने स्टीफन लोफवेन को दूसरे चार साल के कार्यकाल के प्रधानमंत्री चुना है? ये चुना है स्वीडन की संसद ने, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, अठारह जनवरी को स्वीडन की संसद ने प्रधानमंत्री स्टीफन लोफवेन को स्टीफन लोवेन को चार साल के दूसरे कार्यकाल के लिए पीएम चुना है। और दोस्तों ये सत्तर वर्षों में स्वीडन के सबसे कमजोर प्रशासकों में से एक होगा। स्वीडन की राजधानी क्या है? स्टॉकहोम है और उसकी मुद्रा है, करेंसी है स्वीडन, स्वीडिश क्रोना। अगला क्वेश्चन है, 22 से 24 जनवरी 2019 तक इंडिया स्टील 2019 प्रदर्शनी और सम्मेलन का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? किया जाएगा ये कहाँ पे? मुंबई में, ठीक है, ऑप्शन सी। इंडिया स्टील 2019 प्रदर्शनी और सम्मेलन का चौथा संस्करण दोस्तों 22 से 24 जनवरी तक मुंबई में आयोजित किया जाएगा। इसका आयोजन इस्पात मंत्रालय और फेडरेशन ऑफ इंडियन चैम्बर्स और कॉमर्स एंड इंडस्ट्री यानी फिक्की द्वारा किया जाएगा। F I double C I, इसका फुल फॉर्म क्या है? Federation of Indian chambers of commerce and industry. इसका उद्देश्य उद्योग के विकास के लिए एक रोड मैप विकसित करना। इसका विषय है balancing steel demand and supply dynamics, building a new India, ठीक है। तो ये कहाँ आयोजित किया जाएगा? मुंबई में। अगला क्वेश्चन है, लार्सन एंड टुब्रो के आर्म्ड सिस्टम कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये किया गया है गुजरात में, ठीक है। देखिए तो गुजरात के हजीरा में Larsen and Toubro armed system complex का उद्घाटन किया गया और देश की पहली निजी सुविधा है जहां के नाइन वज्र स्वचालित होवित्जर तोपों का निर्माण किया जाएगा, ठीक है, तो गुजरात में किया गया है। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आया आंसर, मैंने क्वेश्चन पूछा दो हज़ार अठारह के लिए गांधी शांति पुरस्कार इसे मिला है, यही सस्कावा को मिला था ये। अब देख लेते हैं आज का सवाल हमारा क्या है, कौन सी पहलवान को प्रतिष्ठित लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड के लिए नामित होने वाली पहली भारतीय बन गई हैं? फटाफट इसका आंसर आप लोग देंगे कमेंट बॉक्स में। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी जस्ट यहाँ पे प्ले को जरूर देख ले दोस्तों। और दोस्तों आप डेली मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकालें, करेन्ट अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, कमेंट करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।